हेलो गाइज दिस इस अभशेक कुमार सिंग वन्स अगें यूवलकम तो यूटीब चैनल एज़ के सामने आए हैं जो हमने किया था शुरूआत में कि हम आपको जोगरफी की सारी की सारी नॉलेज स्टार्ट्टिंग से देने पूरी की पूरी कोशिश करें है तो चली शुरू करते हैं आज का जो हमारा टॉपिक होनेवाला है फिर नदियों में, तालाबों में, समुद्र में, इन सारी जगा पर पानी कैसे आता है, ठीक है, वो सारा प्रोसेस हम देखेंगे, फिर हम देखेंगे कि हमारे पास पेने के लिए पानी कितना अविलेबल है, उसके कितनी कुएंटिटी हमें हमारे पास current time में अविलेबल है, ह ट्रांसफर होता है, atmosphere के अंदर, वो basically cyclic way में होता है, यानि एक चक्र होता है, जिसके तुरू जो जल है, वो पूरे के पूरे वायू मंडल में, circular way में, रन करता है, यानि चलता है, ठीक है, तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो आपको पता है, दुनिया में, पात जो म की गर्मी की वज़े से जो ये पानी होता है, वो पानी क्या होता है, यानि वाश पिकरत हो जाता है, और भाप में बदल जाता है, जब पानी भाप में बदल जाएगा, तो वो हलका हो जाएगा, और हलकी हवा ऊपर की तरफ गती करेगी, तो क्या होगा, temperature कम होगा, क्योंकि एक डिग्री एक किलोमेटर ऊपर जाने पर कितना तापमान कम होता है 6.4 डिग्री सेलसिस तापमान कम होता है अब उसको एक ऐसा लेवल मिल जाएगा जिस पर उसका का कंडन्शेशन स्टार्ट हो जागा जिसको हम उसांक बिंदू कहते हैं या फिर डिव पॉइंट कहते हैं अब डिव पोइंट आ जाने से क्या होगा जो भाप है वह जलकी बूंदों में जाएगा और उसके बाद का फॉर्मेशन का बादल कहेंगी अब बादल क्या है समुंद्र से हवा की साहता से धर्ती की तरफ आएंगे अब हवा क्या करेंगे उन्हें पुष करेंगे कि आगे की तरफ जाएगे तो क्या होगा आगे के तरफ जाएंगे तो अभी भी क्या होगा धीरे धीरे उनका वजन उसमें और जादा वाटर वेपर से एड़ होती रहेंगी अब जब एड़ होती रहेंगी तो उनके उपर जो लोड है वो भी बढ़ जाएगा उसके बाद क्या होगा वो धीरे धीरे उपर जाने के भ घट रहा है अब temperature जब इस level पर कम हो जाएगा जिसके वज़े से वो उनकी holding यानि water की holding capacity जो है वो बिल्कुली खो जाएगी तो वो फिर बारिश होनी start हो जाएगी अब बारिश भी अमने कल तीन तरीके से पढ़ाता तो आज हम orographic rainfall की बात कर रहें तो basically समुंद्रों के जो बादल है वो फिर पानी के रूप में जो water droplets है वो पानी के रूप में क्या हो जाती है बरसना शुरू कर देती है अब यह पानी जब बरसता है तो यह वापिस जमीन पर चला जाता है कुछ पानी तालावों में नदियों में ठीक है बस बच जाता है हमारे पीने योग ग जाती है जा ग्राउंड वाटर में भी कनवर्ट हो जाती है तो उसके बाद क्या होता है ग्राउंड वाटर रिचार्ज भी हो जाता है अपना तो इस तरीके से जो water का एक cycle है वो चलता है और जो run-off की वज़ए से जो extra water होता है वो आपर समूंदर में चला जाता है फिर वह करेंगे the major source of fresh water यानि हमें ताजा पीने का पानी कहां कहां से उपलब्द हो सकता है ठीक है अब ऐसा तो है नहीं कि हम समूंदर के पानी को direct consume कर लें ठीक है क्योंकि समूंदर में पानी तो बहुत है पर वो पीने योग नहीं है क्यों क्योंकि वो उसके अंदर बहुत सारी लबाना है ठीक है तो अब हमें पीने का पानी कहां सुपलब्द होता है तो हमारे पास basically कुछी सोर्स होते है जासे वैल जो है वह हम जब जमीन में बहुत गहरा गड़्डा खोते हैं तो क्या होता है एक ground water जो हमें मिलना शुरू हो जाता है तो वह वैल की मत्रत से हमें मिल वारिश की पानी को बचा लेंगे तो यह प्रॉब्लम यही है कि जो पानी है वो सारा का सारा रन ओफ होके समुद्रों में वापी चला जागा यानी पानी बर्बाफ इसलिए हमें रेन के वाटर को बचाना बहुत ज़रों और तीसरा जो सोर्स है वो है इस्ट्रीम यानि नदियां अब जाएड़ से बाते ज्यादा त तो ऐसी ही जो इन नदियों का स्रूफ होता है व क्लिशियर होता है फिर हम बात करते हैं टेप की यानी टोटी सब्लि और पानी मिलता है ऺग connect to water जो होता है और उसके अंदर बहुत साले प्रदूर पानी होता है क्योंकि वो बहता हुआ पानी नहीं अगर बहता हुआ पानी होता है तो हमसे साफ पानी मान भी सकते हैं पर वो एक जगा रुका हुआ पानी है उसके अंदर बहुत सारी काई होगी बहुत सारी जयम्स होगी तो पीने योग नहीं होता है पीने के लावा हम उस प water salty होता है it contains large amount of dissolved salt अब देखिए समुद्र में salt आया कहां से तो simple से बात है जो rivers वगयर होती है वो पहाड़ों से निकलते हैं तो erosion करती है तो उनी पहाड़ों से उनी रास्तों से उनको वो salt मिलते हैं और वो सारे के सारे salt कहां पर वो at the end oceans में जाके गिरा देती है या mix कर देती है ठीक है जिसमें सबसे important जो salt है वो बच्चो sodium chloride यानि समुद्र के पानी के अंदर number one सबसे ज्यादा quantity में जो हमें देखने को मिलेगा वो है sodium chloride ठीक है फिर हम बात करते है salinity यानि समुद्र के अंदर जो salinity कितनी है उसका measurement कैसे करते हैं तो simple इसका होता है कि 1000 गराम यानि एक किलो गराम पानी के अंदर कितना salt उपलब्द है उसी को हम कहते है salinity level ठेक है तो basically dead sea इस्राइल में है एक अमरित सागर जो है वो इस्राइल देश में है जिसकी salinity 340 गराम पर लिटर यानि एक लिटर पानी के अंदर 340 गराम सलाइन है यानि लवण है तो वो कितना ज्यादा खारी खारा पानी लोजागा तो दुनिया का जब सबसे saline sea है वो अपना dead sea है जो कि इस्राइल में है यह चीज आप note-down कर लिजेगा ठीक है इवन उसके अंदर salinity इतनी जादा है कि कोई भी swimmer है बिना तहरे वो डूबी नहीं सकता है अगर वो नहीं भी तर रहा है तो वो डूबेगा ठीक है पिर हम बात करते हैं distribution of water bodies तो अभी हम बात कर रहें थे कि पानी जो है वो हमें किन-किन रोपों में प्राप्त होता है सो समुद्रों में अगर हम बात करते हैं सौ परतीसत पानी के तो इस graph को अगर हम देखते हैं तो 97 परसंट जो water है वो क्या है saline water यानि खारा पानी है 97 परसंट तो सोचिए हमारे लिए जल बचाना कितना जरूरी हो जाता है ठीक है उसके बाद तीन परसंट जो पानी है वो सिरिफ fresh water अब तीन परसंट पानी में से भी कितना हमारे लिए उपलब्द है यह जानना भी बड़ा जरूरी हो जाता है तो अगर हम तीन परतीसत को दुबारा 100% में convert करते हैं तो 68.7% जो पानी है वो glacier के रूप में बरफ के रूप में यानि जमा हुआ है वो हमारे लिए किसी भी तरीके से useful नहीं है ठीक है फिर 30.1% जो water वो जमीन के नीचे है और अगर हमने सारा जमीन का पानी निकाल लिया तो उसके भी बहुत सारे नुकसान है क्यों क्योंकि उसके अंदर भी बहुत सारे minerals होते बहुत सारे chemicals होते सबसे एच्छ राजस्थान में नागोव डिश्ट्रिक है तो वहां का जो groundwater उसके इंदर फ्लॉराइड गंटेंट बहुत जाता है फ्लॉराइड एक ऐसा कंटेंट है जो हमारी बोन्स के लिए हामफुल होता है बोन्स में वो दो तरह की बिमारियां लाता है पहली बिमारी होती है डेंट क्योंकि अगर हम यूज कर रहे हैं तो हमें उसे रिचार्ज भी करना है क्योंकि अगर वो एक तंकी के तरह है अगर आपने वो तंकी खाली कर दी और आपने भरी नहीं तो क्या होगा सूखा पड़ेगा ड्रॉट आएगा जिसकी वज़े से आपको ही प्रॉब्लम देखने को मिलेगी क्लियर फिर हम बात करते हैं 0.9% जो होता है वो अधर होता है और जो सर्फेस वाटर है 0.3% सर्फेस यानि धराते लिए जल जो है वो 0.3% वो भी कितने का 3% का 0.3% आप अंदाजा लगा सकते हैं कि पानी कितना ज्यादा प्रीश होता चला जा रहा है फिर अगर हमें 0.3% वोटर ही पीने के लिए अवलेबल हो पाता है अब हमें इसी लिए जल को बचाना चाहिए हमें उसका अंदादुन्द इस्तमाल नहीं करना चाहिए यानि हमें क्या है हम अगर सारा पानी यूज कर लेंगे तो हमारी आने वाली जनरेशन क्या यूज करेगी अगर हम बात करते हैं ocean circulation यानि समुद्री परिसंचरण देखो circulation का मतलब क्या होता है पानी का अपना एक बहा होता है ट्रॉपिकल रीजन से पानी धुर्वो की तरफ जाती है क्योंकि उसे विंट्स जो है जैसे ट्रेइड विंट्स है जो वेस्टर लीज है उनको क्या करते है पुश करती है तो वह आगे की और फ्लो करता है ठीक है तो इसी को हम एक परिसंचरण कहते है यानि पानी जो है व सबसे इंप्ड lot japon ॏ जियुक्र लेज तो कि मचली का सबसे इंपॉर्ट का इंपॉड है दो है अब यहांपर इक डाबर बेंक यानि अगर हम बात करें इंग्लेंड के पास एक डाबर बैंक है जहांब सबसे ज्यादा सब होता है क्योंकि वहाँ पर cold stream और hot stream आके मिलती है ऐसे ही अगर मैं नॉर्थ इस्टन अमेरिका की बात करूँ तो वहाँ एक Falkland current जो की थंडी जलदारा होती है और एक south से north की तरफ जाती है जिसे हम gulf stream कहते हैं जब यह Falkland और Gulf stream मिलती है तो वहाँ पर क्या होता है बहुत सारा फाइको प्लैंटन पैदा होता और वहाँ पर बहुत अच्छी क्वालिटी की फिसेस जो वहाँ पर हमें मिलती है ठीक है इन वर्ल्ड में तीन ही जगा पर जगा ऐसी है जहाँ पर ऐसा प्रोसेस होता है एक तो आपका यह हो गया और एक आपका यह डाबर हो गया बैंक और एक यह आपका जपैन के पास होता है यहाँ पर भी एक मुझे नाम नहीं आदा रहा है अभी मैं नेक्ट लास में जब ओशेंस के ऊपर कभी चैट रोगा तो मैं डीपली आपको पढ़ाऊंगा पर यहाँ अब ठंडी जलधारा और गरम जलधारा मिलते हैं जिसके वजह से यहाँ पर भी फिशिंग बहुत ज्यादा प्रमोट की जाती है अब सर्कुलेशन जो है वह बिसिकली तीन तरीके से होता है जो वेवस जो वेवस आती हैं आपको पता है समूंदरी वेवस आती हैं उनके व फ्यूंदा होगा तो इसलिब्स को कुल सर्फेसद केहते हैं और जो जो शेतर से आ रही है तो उसका जो जल है वह गरम हुब इसलिए असको वार्म Blackfish विह कहते हैं सिंपल अब हम बात करते हैं waves क्या होती है basically when water on surface ocean rises and falls अब देखिए पानी एक बार ओपर चड़ता है फिर नीचे उतरता है समुदर में को अगर आप कभी जाएंगे तो समुदर में क्या होती है ऐसे तरंग बनती है फिर नीचे उतरता है ऐसे तरंग बनती है नीचे उतरता है यहाँ पर क्या होता है circular activities होती है यहाँ पानी क्या कर रहा है उपर जा रहा है फिर नीचे आ रहा है उपर जा रहा है फिर नीचे आ रहा है तो इसी को हम waves कहते हैं ठीक है अब ये क्यों बनती हैं क्यों क्योंकि अगे मैंने आपको बताया था कि अर्थ के सर्फेस पे प्लैनेटरी विंड्स फ्लो करते हैं वो क्या करते हैं पुश करती हैं अगर ये सर्फेस है ओशन का अगर मैं इयर से इसको पुश करो तो फ्रिक्सनल फोल्ड जरेट होग या फिर बीच में कोई भी अफ्ट्रक्षन यानि कोई ठहराव नहीं आता है तो उनकी गतिज होते हैं वो बहुत ही ज्यादा तेज हो जाते हैं ठीक है जिसकी वज़े से बहुत ज्यादा नुकसान होता है लाइक आपने देखा होगा समुंदर में तूफान आता है तो बहु ज्यादा इस प्रॉब्लम को जेलिने को मिलता है ठीक है अब हम बात करते हैं इसका सबसे अच्छा एक्जामपल जो है सुनामी यानि यह जैपनीश वर्ड है जिसको हम हार्बर वेवस के नाम से भी जानते हैं तो बिच्छो सुनामी आता क्या से सड़नली क्या होता है कि सम सब्सक्राइब जाता है और सब कुछ बहा के लिए जाता है तो उसी को हम सुनामी कहते हैं ऐसा 25 से 26 दिसंबर 2004 के बात है जिस दिन सुमात्रा आइलेंड के पास एक ऐसा ही अर्थविक आया था और उस भयानक रात को आज भी कोई नहीं बुला सकती है इतनी ज्यादा सुना का जो एपी सेंटर है उसके अंदर भी थोड़ा बहुत बदलाव आया है आप समझ सकते हैं कि यह जो नेचरल डिजाश्टर होते हैं इनके वज़े से कितना ज्यादा नुक्सान हो सकता है सुनामी को हार्बर वेबस भी कहते हैं क्योंकि हार्बर जो होते हैं जहांपर क्या है कि मून का एक अपना गुर्ट्व अकर्शन बल यानि ग्रेविटेशनल फोर्स होता है तो मून क्या करता है जो जो पृत्वी पर जो जल होता है उसको अपनी तरफ आकर्शित करता है तो क्या होता है वाटर की जो हाइट जो वाटर जो है वो उच्छा हो जाता है न अब उसके बाद यहां का जो पानी है वो भी इधर ही shift हो गया है और यहां का जो पानी हो भी इधर ही shift हो गया है जिसके वज़े से यहां पर तो पानी के quantity कम है यानि यहां पर नीचे एक ऐसी जगा खाली जगा बन जाएगी जिसको हम low tide कहेंगे तो high tide में quantity of water will be increased और low tide में ज इसको समझेगे due to the gravitational force of moon यानि जो चंद्रमा है उसके गुरुत्वाकर्चन बलकी वज़े से ऐसा होता है ठीक है अब high tide it is high tide when water covers much of shore by rising its high level अब यह समझ लेज़े यह अपना इंडिया है अब यहां पर बहुत उची लहरे आ लिए तो यह हमारा high tide हो जाएगा और जब यह लहरे वापस नीची हो जाती है तो यह low tide हो जाता है ठीक है अब it is low when water falls जब पानी ऊपर चड़ेगा तो इसको हम high tide कहेंगे और जब पानी वापस नीची आ जाएगा तो इसको हम low tide के लां से जानेंगे तो जिम सिंपल से बात है what is the reason क्या कारण है tide हने का तो सबसे पहला जो कारण है वो है gravitational pull ठीक है दो जो एक तो sun का gravitational pull और एक moon का gravitational pull इन दोनों के gravitational pull की वज़े से ही high tide और low tide आते हैं उसको हम आगे थोड़ा पढ चीश करिएगा अब एक होता है spring tide during full moon यानि full moon जिस दिन पूरा चांद दिखाई देता है और new moon जिस दिन अमवस्य होती है ठीक है उस दिन क्या होता है कि चंद्रमा जो है वो पिर्थवी और सूरज के बीच में आ जाता है ठीक है अब चंद्रमा जब पिर्थवी और पतब water up हो जाता है और यहां पर water नीचा हो जाता है और यहां पर भी नीचा हो जाता है यानि यहां और यहां तो आपके low tide होगे बट यहां पर क्या होगा high tide होगा इसको spring tide के नाम से भी जानते हैं क्योंकि इसकी जो height होगी वो highest होगी यानि spring tide के time पे जो gravitational pull of moon होगा वो ब ौश्टर यानि जब मुवन नाइनErगरी के Dollar Πैewer होगा तो इसकी बज़忆 से क्या ओगा यानि तो इसमें दोनों कहते हैं विताइट के नाम से तो इसको इसमें दोनों का मैं और डोनों जगह पर क्या और आएंगे बट जब height of tide will be not that much bigger जितनी ज़्यादा बिग होती है spring tide के अंदर ठीक है अब हम बात करते हैं importance क्या है हम tides को क्यों पढ़ते हैं तो देखिए navigation के लिए सबसे important like अगर मैं बात करूँ कि जब harbor के पास ship को आना होता है तो high tide के time पर ship क्या होता है अपने आप harbor के पास पहुच जाते हैं और harbor से जब उनको वापिस जाना होता है अगर पानी की जो depth है वो ज़्यादा नहीं है तो low tide में क्या होता है वो वापिस चले जाते हैं ठीक है ships to arrive at harbor is more easily during high tide ठीक है the high tide also help in fishing बहुत सारी fishing होती है इस time पर क्योंकि क्योंकि अपने साथ क्या होते हैं बहुत सारा fish को लेके आते हैं और बहुत सारा fish का food होता है तो fish already उनके साथ आ जाते हैं जिसके वजह से बहुत ज़्यादा मचवारों को फाइदा होता है ठीक हम बात करते है ocean currents currents की बात करेंगे तो हम इने तरंगे कहते हैं यानि समुद्री तरंगे समुद्री तरंगे बच्चों आपकी दो सबसे पहले यह जानना जरूरी कि ocean currents होती है ocean currents are stream of water flowing constantly on the ocean surface यानि समुद्र के धरातल पर जो यह जो यह जो कहते हैं तरंगे होती है लगातार constantly चलती रहती है यानि यह कभी रुकती नहीं पूरे साल यह एक ही दिशा में बहती रहती है ठीक है आने वाले time में हम इसको बहुत deeply पढ़ेंगे बहुत अच्छा topic है आपको काफी अच्छा लगी है तो basically यह दो तरह की होती है मैंना आपको बताया था अगर कोई current है वो warm water area से cold water area के तरफ जा रहे है तो हम उनको warm water current current कहेंगे अब जो cold area से यानि जो कहता है पोल से equator के तरफ आ रहे है उसको हम क्या कहेंगे cold water currents कहेंगे ठीक है basically अब जो भी equator के पास बनेंगी वो warm water होंगी जो poles के पास बनेंगी वो क्या होंगी cold water अगर मैं warm water का एक example थू तो गल्फ इस्ट्रीम जो है एक warm water current है ठीक है जिसके वज़े से fishing बहुत अच्छे हो जाते है नौर्थ इस्टन अमेरिका के पास अगर हम बात करें cold current की तो लेब्रो डॉर्ड जो current है वो एक cold current का से अच्छ एक सामपल है ठीक है अब हम बात करते ह फाइदा क्या होता है मलग इन ocean currents का जो है फाइदा क्या है सिंपल सी बात आगा temperature condition of area यह क्या करते है किसी particular area के temperature को impact करती है अगर warm current उस area में flow कर रहे तो वहां का temperature बढ़ जाएगा अगर cold current वहां पर आती है तो वहां का temperature क्या हो जाएगा कम हो जाएगा ठीक है अब यह आती है warm current bring warm temperature over the land बना भी आपको बताया कि यह क्या करती है जहां जाती है वहां पर temperature को क्या कर देते है वार्म यानि गरम कर देती है अब warm and cold current जहां मिलती है best fishing ground वहीं पर बनते है यह चीज मैंने आपको अब भी बताए थी जपैन में मैंने आपको बताया था नौर्थ अमेरिक ठंडी और गलम जल्दा रहे हैं जहां भी मिलेंगी वहां पर क्या होगा बहुत ज्यादा foggy weather हो जाएगा ठीक है foggy weather इसलिए होगा क्योंकि humidity होगी air के अंदर जब वह अचानक ठंडी होगी तो भाब में convert हो जाएगी fog बहुत सारा वहां पर अपने आप आ जाएगा ठीक ह देन हम बात करते हैं कुछ ocean currents के बारे में जान लेना बहुत ही ज्यादा important हो जाता आपके लिए तो इस graph में आप देखें जो red color है वो denote करहा है warm currents को और जो cold current है वो blue color से denote किया जा रहा है ठीक है तो जो यह देखिए इसको हम north equatorial current कहते हैं जो equatorial region से west की तरफ flow करना है तो यह उपर के तरफ जाने के लिए मजबूर हो जाते हैं जो कि Gulf Stream के नाम से भी जाना जाता है वैसे ही आप यहाँ पर north equatorial current को भी देख सकते हैं यहाँ पर यह जो east wind drift है यह सारी के सारी क्या है यह ठंडी current है ठीक है आपको आज बहुत सारी knowledge में लिए होगी और आपको इसका फायदा भी हो रहा होगा ध्यान देने वाली बात यह है कि आप इस वीडियो के उन लोगों तक जरूर पहंचाएं जिनको यही topic समझ में नहीं है उनको बहुत जल्दी से ही चीज़े समझ में आ जाएंगी और यह पहा तक आये हैं तो वीडियो को लाइक जरूर करें थैंक्यू गाइस आपके सपोर्ट के बिना इस चैनल को हम आगे नहीं लिए जा सकते हो और इस चैनल का एक ही मोटो है आपको लाइफ टाइम सारी के सारी जो जो जोगरिफिकी नॉलेज होगी यह content होगा free of course अपने अप्री जो लाइस